problem discuss करेंगे जो related है least common multiple यानि LCM से statement है जी problem की 4 bells ring at intervals of 2, 3, 6 and 8 minutes respectively at what time they ring together if they have start ringing simultaneously at 8 AM मतलब 4 आपको ये bells नजर आ रही है ठीक है जो कि 8 बजे जो है वो on हो जाती है ठीक है मतलब इनको हम ये समय लें के मुशाहिदा इनका करना शुरू किया हमने अब जो bell number one है वो हर 2 minute के बाद ring करेगी मतलब इसका time period है कि हर 2 minute के बाद इसने ring करना है इसका तर ये 8 बच के 2 minute पे ring करेगी फिर 8 बच के 4 minute पे ring करेगी फिर 8 बच के 6 minute पे ring करेगी ठीक है इसी तरह जो bell number two है इसने हर 3 minute के बाद ring करना है इसलिए बेल नंबर 3 ने हर 6 मिनट बाद बाद रिंग को रिपीट और जो बेल नंबर 4 है इसने हर 8 मिनट के बाद अपनी बेल को रिंग करना है ठीक है हमने यह देखना है के कौन सा वो time होगा कि एक दम चारो bells ring करें ठीक है तो वो कैसे find होसकता है देखें अगर हम यह देखैं कि यह two के multiples में चलती रहेगी बेल यह three के multiples में यह six के multiples में और यह bell जो है वो eight के multiples में चलती रहेगी तो इनके multiples चारों में, चारों के मतलब multiples में, वो multiple जो common होगा, वो ही, वो time होगा, मतलब 8 बजे के बाद, जो भी time आएगा, minutes में, वो time होगा, जिस पर ये चारो bells कठी ring करेंगी, ठीक है, तो इसका मतलब हम इसमें अगर पहली दफार find करना चाहते हैं, कि कभ ये ring करेंगी चारों बेल्स, तो फिर वो least common multiples हो जाएगा, ठीक है, तो देखें, हम यहाँ सबसे पहले multiples of 2 लिखते हैं, ठीक है, तो देखें, 2 के multiples के आएगगे, 2, 2 one time 2, ठीक है, then 4, 6, then 8, ठीक है, then 10, इसी तरह स्वान, 12 आएगा, 14, 20 आजएगा, ठीक है, 22 आएगा, 24 आएगा, इसी तरह स्वान, आगे और भी multiples आते जाएगे, ठीक है, अब हम लिखते हैं, multiples of 3, तो क्या आएगे जी, 3 आएगा, 6 आजएगा, then 9, पिर 12, इसी तरह 15, फिर 18, 15, ठीक है, बतलब फिर 21, 24, 27, एगे इसके बाद अगर हम multiples of 6 देखें, तो क्या आएगा, 6, फिर 12, फिर 18, 24, 30, एगे इसके बाद अगर हम multiples of 8 देखें, तो उसमें, क्या आएगा जी, सबसे पहले 8 आएगा, फिर 16, फिर 24, फिर 24 में 8 अट करें, 32, ठीक है, फिर 32 में 8 अट करें, 40, और इसी तरह से आते जाएंगे, अब हमने देखा, कि multiples में से, 24 ऐसा multiple है, इन चारों numbers का, जो चारों में common है, ठीक है, ये चारों का multiple है, और ये सबसे smallest multiple है, या least multiple है, तो हम कहेंगे कि LCM जो आया हमारे पास, of given numbers, ठीक है, वो क्या आगया, वो आगया, 24, और चुके, ये minutes को represent कर रहा था, इसका मतलब के, 8 बच के, 24 मिन्ट पे, ठीक है, जब ये bell ring करेगी, तो उसी time, इस bell ने भी ring करना है, उसी time, इस bell ने भी ring करना है, और इस bell ने भी ring करना है, ठीक है, मतलब ये इनका multiple में वो time आ रहा है, तो इसका मतलब, के 24 हमारा least common multiple था, जो के, इस problem के लिए, एक solution के तोर पर आया, और हमने, वो जवाब दे दिया, इसी तरह, ये चारो bell फिर भी, दुबारा भी ring करेंगी, वो आप इसके बाद, और multiples निकाल के, second, जो common multiple है, वो देख सकते हैं, के वो कौन सा time बन सकता है,